हेलो दोस्तों, हमारी ब्रह्मान में क्या एलियन्स सच में कही है या ये इनसन का बस एक कल्पना है दिग्यान में रुची रखने वाले लोगों के लिए ये एक बहुत रोचक प्रस्न है हाली में हुई अनिको रिशर्च और स्टडीज ने ये बात तो सावित कर दी है कि हम इस ब्रह्मान में अकेले नहीं है एसे बहुत जिग्रे हैं जहां जीवन की होने की पूरी संभाबना है बहुत से लोगों का मानना है कि एलियन्स से जुड़े बहुत सी जानकारी दुनिया की अलग-अलग तेशों की सरकार के पास मौशूद है लेकिन आम लोगों तक एलियन्स से जुड़े रोस्य को पहुँचाने नहीं दिया जाता बहुत सी लोगों ने समय समय पर ये दावा किया है कि उन्होंने एलियन्स या एलियन्स के स्पेसिप को देखा है और कुछ लोगों का कहना है कि एलियन्स ने उनका अपरान क्या था जिसे हम एलियन अब्डक्शन कहते हैं ये कोई येसी चीज नहीं है जिस पर लोग जल्दी येकिन कर सेकें येसी घटना ये जादा तर मोवीज और स्टोरीज में रहती है लेकिन हर साल एलियन की केड़नाप की घटना कही ना कहीं से आती है जिस पर येकिन करना तो मस्किल होता है लेकिन इसमें सच्चाई नजर आ ट्राविस वाल्टन दिन था उन्नेज डे नवेंबर 5, 1975 अपाचे सिट ग्रेप्स निशनल फरेस्ट अमेरिका में ट्राविस वाल्टन अपने छे दोस्तों के साथ जंगल में काम कर रहे थे जंगल की पेड़ पोदों को मैनेज करना उन साथ लोगों का काम था हर दिन की तरह वो भी एक नर्मल सा दिन था जब उस दिन का काम खत्म हुआ तब वो लोग रात को अपनी जीप में वापस आने लगे तब करीब साड़े छे बोजे के आसपास उन लोगों ने आसमान में एक बहुत बड़ी चमकती होई लाइट को देखा उस लाइट का आकार गोल था इस डिज को देखकर उन लोगों ने जीप को रोग दिया जब उन लोगों ने उस लाइट को सामने से दिखा तब उन लोगों ने उस अबजिक्ट को कुछ ऐसे डिस्क्राइब किया एक अजीब गोलाकार का अबजिक्ट जो की जमिन से करीब 20 पेट उपर मन रहा था जीब को रुक कर वो लोग ये सब देख रहे थे तब ही उन 7 लोगों में से सिर्फ ट्राविस को पता नहीं क्या किरोशिटी जगी और वो उस डिस्क के करीब जाकर देखने लगा उनके दोस्तों ने चिल्ला चिल्ला कर उनसे कहा कि मत जाओ उसके सामने तब भी वो उसके पास गए उसके पास जाने के बाद वो यूफो बहुत तेजी से रोटेट होने लगा फिर अचानक से ब्लू लाइट जोर से चमकी और एक बहुत जोर का हावा का ब्लू आया और ट्राविस दुर जाके गिर गया फिर वो स्पेसिप और एक ब्लू लाइट उन पर दागी वो लाइट जोर से चमकी और उसके बाद उनके दोस्तों ने देखा कि ट्राविस गाएब हो चुका था यह अजिब घटना देखकर उनके दोस्तों ने तुरंद गाड़ी स्टाट किये और वहां से भागने लगे और सोचे कि ट्राविस मर गया होगा वो चीज चाहे वो कुछ भी था वो ट्राविस को मार चुकी होगी जाते जाते एक दोस्त ने कार की ब्याक मिरर में देखा कि एक यूफ जैसा कुछ अबजेक्ट दिखा जो कि आस्मान की तरफ बहुत तेजी से गया फिर थोड़ी दूर जाने के बाद उनके दोस्तों को गिल्ट फेल होने लगा कि हम ट्राविस की हिल्प क्यों नहीं कर पाए और वो तैक ये कि चलो वापस चलते हैं और एक बार देखते हैं कि आखिर वो चीज थी क्या तो वो गाड़ी को रिबर्स करके फिर से वही लोकेशन में गए जहां पर ये गटना हुई थी तब उन लोगों ने देखा कि उस जगा पर ना ही कोई स्पेसिप थी और ना ही ट्राविस सब कुछ गाइब हो चुका था दिन बित्ता गया ट्राविस नहीं मिला पांच दिनों बाद ट्राविस को उसी जंगल में बहुस पाया गया ट्राविस ने बाद में कहा वो लाइट मेरे सरीर पर एक हाई वोल्टेज इलेक्रिक सॉप जैसा लगा फिर में बहुस हो गया फिर उन्होंने कहा तब मैंने अपने आपको एक अजीब से कमरे में पाया जहां पर चोटे कदवाले अजीब से जीब थे और उनकी आखें बड़ी थी और सरका साइज एक इंसान से कहीं जदा बड़ा था उन सब की हाईट पांच फिट की आसपास थी और वो यलो कलर की सूट पेहने हुए थे फिर उन्होंने ट्राविस को बेड़ पर लेटाया और उनके मूँ पर एक मास्क रखा जैसे ही उन्होंने उनके उपर मास्क रखा वेसे ही वो पूरी तरह से बेहोस हो गए और अगला सिन उन्हें जो याद था वो था कि वो जंगल में गिरे हुए हैं तब उन्होंने उस यूफो का निचले हिस्से को देखा जिसने उन्हें जंगल में ड्रॉप किया था उन्हें जंगल में ड्रप करने के बाद वो यूफो बहुत तेजी से आस्मान की तरफ चला गया उन्हें ऐसा लगा कि डेड़ से दो गंटे विते हुएं और उन्हें लगा कि उनके दोस्तों ने पोलिस को रिपोट कर दिया होगा और वो इनको ढूणने के लिए आ रहे होंगे लिकिन बाद में उन्हें पता चला कि वो पांस दिन तक गायत थे इस पांस दिन के दोरान बहुत से इंवेस्टिकेशन की गई ट्राविस की दोस्तों की लाई डिटेक्टर टेस्ट भी की गई और उसमें ये पता चला कि उनके सारे दोस्त सच बोल रहे थे और एक अजीब चीज ये हुई कि जिस जगापे वो इवेफो उत्री थी उस जगापे जो पेड थे वो करीब 36 कुना ज़यता तेजी से उड़ फाइबर प्रोडूस कर रहे थे सायद येवेफो की उस चमकती हुई लाइट नहीं पेड को पूरी तरह से बदल दिया था जगल की डिटेल इंस्पेक्शन की गई और ये पता चला कि सिर्फ उसी एरिया की पेड पदों पर ये आमें जिंसा असर हुआ है बाकी पूरा जंगल नर्माल था इसी गटना के उपर एक फिल्म भी बनाई गई थी जिसका नाम है फायर इंड स्काई दोस्तो इस गटना के बारे में आपका क्यार आए है हमें कमेंट में बताइए विडियो को एंट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच मिलते हैं आगले एपिसोड में और एक रहस्य मई गटना के साथ तब तक के लिए स्टेट ट्यून अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सेयर करना मत बूलना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए यह से ही इंट्रेस्टिंग वीडियो जा आगे देखने के लिए